तो आज हम लोग स्टार्ट करेंगे BRBU university MSc chemistry में फर्स्ट सेमेस्टर के एग्ज़ाम में जनरली Wade रूल से क्वेश्चन पूछा जाता है। एक क्वेश्चन तो इसमें ऑब्जेक्टिव आता है टू मार्क्स में और दूसरा या तो फाइव मार्क्स में पूछा जाएगा या तो टेन मार्क्स में पूछा जाएगा सब्जेक्टिव में, यानी borane system, carborane system, carborane system, borane system का स्ट्रक्चर आप बताइए, क्लोजो है, नाइडो है, क्लाइडो है, आर्केनो है या हाइपो है, इसके बारे में बताना पड़ेगा आपको। तो Wade रूल बहुत इंपॉर्टेंट है semester exam, first semester exam के लिए, ऑब्जेक्टिव पॉइंट्स के लिए भी और सब्जेक्टिव पॉइंट्स के लिए भी। तो ध्यान से समझिए और इसको पढ़िए, आपके एग्जाम में ये आएगा। तो कहता है कि Wade रूल का स्ट्रक्चर कैलकुलेट करने के लिए कुछ रूल दिया गया था, उसके बारे में आप देखेंगे। तो कुछ हमने स्टेटमेंट, कुछ पॉइंट लिखा है, उस पॉइंट को मैं रीड करता हूँ, फिर आगे इस पर डिटेल में बात करूँगा, फिर क्वेश्चन बताऊँगा, कुछ दस बारह पंद्रह क्वेश्चन प्रैक्टिस कराऊंगा और इतना प्रैक्टिस कर लेंगे तो आपको सिक्योर इसमें से सात से आठ मार्क्स आपको इस यूनिट दे के जाएगा, ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव मिला के। कहता है, सबसे पहले कह रहा है कि each B H unit assume to contribute contribute two electron to the skeleton bonding in borane and carbon, यानी कार्बोरेन या बोरेन सिस्टम में जो बी एच यूनिट होगा उसका दो इलेक्ट्रॉन काउंट होगा। The negative charge on a borane और carborane ion anion is assume to be use to skeleton bonding, यानी बॉन्डिंग में जो निगेटिव चार्ज होगा वो ऑलवेज ऐड होगा और जो पॉजिटिव चार्ज होगा ऑलवेज क्या बोलते हैं आपको घटेगा, यानी पॉजिटिव चार्ज कहीं लिखा रहेगा तो उसको घटा दीजिएगा और निगेटिव चार्ज आएगा तो उसको ऐड कर दीजिएगा। तीसरा पॉइंट में कह रहा है कि each each addition hydrogen atom in borane in borane या फिर आप कार्बोरेन में assume to contribute one electron skeleton bonding, यानी कहीं हाइड्रोजन लिखा हो या फिर कहीं आपको हाइड्रोजन होगा तो उसका वन इलेक्ट्रॉन आप काउंट करेंगे। फिर चौथा पॉइंट में कह रहा है कि आपको each C H unit in a carborane is assume to contribute three electron to to the skeletal in a bonding, यानी बॉन्डिंग में सी एच का आप थ्री इलेक्ट्रॉन को काउंट करेंगे। फिर आगे आप बढ़ेंगे, ये कुछ पॉइंट था, आप याद रखिएगा कि जो बी एच यूनिट होता है वह दो इलेक्ट्रॉन काउंट करता है, जो सी एच यूनिट जो आपको हाँ, जो हाइड्रोजन होता है वह एक इलेक्ट्रॉन काउंट करता है, निगेटिव का होता है जो ऐड होता है, जितना निगेटिव चार्ज होता है ऐड होता है, और जो पॉजिटिव चार्ज होता है वह घट जाता है, ये आप ध्यान रखिएगा। फिर आगे बढ़े तो आगे देखिएगा Wade रूल का कुछ मेथड दिया गया था कैलकुलेशन करने का तरीका नहीं, तो उसको बोलते हैं पीईपी, यानी polyhedral polyhedral electron pair, PP का मतलब हो गया। पीईसी का मतलब होगा पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट, यानी पीईपी इक्वल टू होता है polyhedral electron count by two.
यहाँ पे फिर लिखा हुआ है कि every B H unit two electron count करता है और जो हाइड्रोजन एटम है वो आपको एक इलेक्ट्रॉन काउंट करता है। यह क्लोजो का स्ट्रक्चर होता है, इसको आप देख लेंगे, एग्जाम में यह बनाना पड़ेगा। लाइक यह भी एक क्लोजो का स्ट्रक्चर है जो हमने बनाया है, जो आपको पीडीएफ फॉर्म में मैं ग्रुप में भी सेंड कर दूंगा, आप वहां पे भी देख सकते हैं। फिर अगर जैसे कि इसको कैसे कैलकुलेट किया जाए वो एग्जाम्पल हम लोग आगे फाइंड आउट करेंगे, काफ़ी सारे एग्जाम्पल दिए हैं, उस पर आपको काम आएगा। उससे पहले कुछ फार्मूलाज जो है आपको ध्यान रखने होंगे, वो फार्मूलाज आपको मैं बता देता हूँ। जैसे कि जब आप सिस्टम निकालेंगे और आपको एन आएगा मतलब आपको हो गया हाइपर क्लोजो, एन प्लस वन आएगा मतलब आपको क्लोजो, एन प्लस टू आएगा मतलब आर्केनो, एन प्लस थ्री आएगा, एन प्लस टू आएगा तो नाइडो, एन प्लस थ्री आएगा तो आर्केनो, एन प्लस फोर आएगा तो हाइपो, एन प्लस फाइव आएगा तो क्लैडो। यह कुछ जनरल फार्मूलाज देखे हैं दिए हुए हैं, क्लोजो का, नाइडो का, आर्गेनो का, आर्गेनो का, हाँ, उसके बाद क्लाइडो का। ये सब ज़रूरी नहीं है, आप जनरल फार्मूला नहीं भी याद रखेंगे कोई दिक्कत नहीं है, बट ये आप जैसे जनरल फार्मूला, ये पूरा जनरल फार्मूला है, आप इसको नहीं भी याद रखेंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, बट आप इसको ज़रूर याद रखें कि एन प्लस वन का क्लोजो होता है, N plus two nido, N plus three arcano, N plus four hypo और एन प्लस फाइव क्लाइडो, ये आपको ध्यान रखना होगा। फिर पीईपी का मैंने बता दिया, मतलब क्या होता है कि पॉलीहाइड्रल इलेक्ट्रॉन पेयर होता है। पीईसी का मतलब होता है पॉलीहाइड्रल इलेक्ट्रॉन काउंट, जो यहाँ पे लिखा हुआ है। यहाँ पे कुछ पॉइंट और लिखे जो आपको ध्यान रखना है। सी यानी सी कहीं पे अगर कार्बोरेन सिस्टम रहेगा तो उसको रिप्लेस कर दीजिएगा बी एच यूनिट से, नाइट्रोजन रहेगा कहीं पे भी तो उसको रिप्लेस कर दीजिएगा बी एच टू यूनिट से, कहीं ऑक्सीजन रहेगा तो उसको रिप्लेस कर दीजिएगा बी एच थ्री यूनिट से। ये आपको थोड़ा ध्यान रखना होगा क्योंकि यह इंपॉर्टेंट है, इसका काम पड़ेगा आपको, तो इसलिए आपको इसको ध्यान रखना पड़ेगा। अब उसके बाद मैंने यहाँ पे काफ़ी सारा मैंने यहाँ पे काफ़ी सारा स्ट्रक्चर लिखा है, आप देखेंगे बहुत सारा, लगभग बहुत डिफरेंट बुक, चार पांच बुक से निकाल के मैंने काफ़ी सारा स्ट्रक्चर लिखा है। इससे बाहर का आपको एग्जाम्पल नहीं आने वाला एग्जाम में, ये नेट, गेट, जैम और बाकी सारे एग्जाम का भी प्रीवियस ईयर पेपर है और आपके काफ़ी डिफरेंट सारे बुक का है, तो इससे बाहर आपके एग्जाम मास्टर्स के फर्स्ट सेमेस्टर में नहीं आने वाला है। यहाँ पे काफ़ी सारा एग्जाम्पल दिया हुआ है जिसके नीचे मैंने आंसर भी लिखा है और इसमें सोल्व करके ही बताया, और आप दो मिनट या पाँच मिनट में आप सोल्व करना तरीका सीख जाएंगे कि कैसे सोल्व करा जाता है, और आप भी निकालना सीख जाएंगे कैसे निकालना जाता है क्लोजो, नाइडो, आर्केनो, हाइपो स्ट्रक्चर किसी भी कार्बोरेन और बोरेन सिस्टम का। तो फिर हम चलते हैं, हम लोग निकालना सीखते हैं। आप ध्यान रखिएगा कि बी एच यूनिट का दो इलेक्ट्रॉन काउंट होता है, हाइड्रोजन का एक इलेक्ट्रॉन काउंट होता है, और आपको कोई निगेटिव चार्ज होता है उसको ऐड करते हैं, पॉजिटिव चार्ज होता है उसको घटाते हैं। अब हम लोग क्वेश्चन पे सीधा आते हैं, क्वेश्चन कैसे सोल्व करेंगे। तो क्वेश्चन पे अगर आप देखेंगे तो मैंने सबसे पहले शुरुआत किया है B six, B six H six two minus. तो सबसे पहले इसमें आप क्या करेंगे, इस-, इसको इस टर्म से तोड़ना है कि आपको बी जो बोरेन है और हाइड्रोजन इक्वल इक्वल आ जाए। तो हमने इसको बी एच यूनिट मान लिया, एक बी एच यूनिट में दो इलेक्ट्रॉन होता है, तो इसको मैंने तोड़ा poly electron count B H six. तो बी एच सिक्स एक बोर, बोरेन भी छः हो गया, हाइड्रोजन भी छः हो गया। जो यहाँ पे लिखा है क्वेश्चन में सिक्स बोरेन है, हाइड्रोजन सिक्स है। तो आपको पता है कि बोर, एक बोर, एक जो बी एच यूनिट होता है दो इलेक्ट्रॉन काउंट करते हैं, तो कितने बी एच यूनिट है, सिक्स है, तो छः दूनी बारह, दो कहाँ से आ गया, दो ये निगेटिव चार्ज, उसको ऐड करते कितना आ गया, चौदह, यानी पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट हो गया आपका चौदह इलेक्ट्रॉन। फिर आगे क्या करना है कि जब पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट कर लिए तो पेयर निकालना, यानी पॉली इलेक्ट्रॉन पेयर होता है poly electron count by two, यानी चौदह बाई टू इक्वल टू सात, ये सात आ गया। अब आप ध्यान रखेंगे जो बी एच यूनिट जो हमने सिक्स माना उसको एन मान लेंगे, तो एन में कितना जोड़ेंगे कि हमको सात आ जाएगा। तो आप देखिए एन में अगर आप वन जोड़ेंगे तो सात आ जाएगा, इसका मतलब ये स्ट्रक्चर हो गया क्लोजो, और क्लोजो का कुछ देर पहले मैंने स्ट्रक्चर दिखाया है, समझ में आपको आ जाना चाहिए होगा। फिर अगर आगे बात करें तो बी ट्वेल्व है और एच फोर्टीन है, तो इसको इस तरह आप तोड़िए कि आपको बी एच यूनिट में कन्वर्ट करके आपको तोड़ना है। तो आप यहाँ पे क्या करते हैं, बी एच ट्वेल्व यानी बोरोन यहाँ पे कितना हो गया, बारह हो गया, तो बोरोन यहाँ पे बारह हो गया, एच कितना हो गया, बारह हो गया, और फिर एच ये दो, तो चौदह हो गया, तो आपको इसके बराबर टूट गया, तो इसके बराबर आपको तोड़ना है बी एच यूनिट करके। तो पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट क्या हो गया, तो यहाँ पे बारह बोरे, बी एच यूनिट बारह है तो बारह गुने दो कर दिया, यानी एक बी एच यूनिट में दो इलेक्ट्रॉन, तो बारह दूनी चौबीस और दो हाइड्रोजन तो छब्बीस, छब्बीस इलेक्ट्रॉन हो गया। तो जो poly electron, polyhedral electron pair क्या हो जाएगा, ये छब्बीस में आप दो से डिवाइड देंगे तो थर्टीन आ जाएगा। अब यह जो बी एच यूनिट आप तोड़ रहे हैं ना, इसको आप एन मान लीजिए, तो एन कितना हो गया, बारह हो गया, तो बारह में कितना आप जोड़ेंगे कि तेरह आ जाएगा, तो बारह में अगर एक जोड़ेंगे तो तेरह आ जाएगा, यानी एन प्लस वन क्लोज हो, समझ गए। फिर अगर मान लीजिए कि आपको इसमें थोड़ा सा डिफरेंट क्या दे दे, डिफरेंट दे दे कि जो आपको बोरेन है उसके जगह कार्बन ला दे, तो कार्बन वाला सिस्टम को कैसे आप फाइंड आउट करेंगे, तो कुछ नहीं करना है कि एक कार्बन को हम बी एच यूनिट से रिप्लेस करते हैं, तो कितना कार्बन है, दो कार्बन है, तो दो कार्बन है तो दो बी एच यूनिट हो गया, तो दो बी एच यूनिट लिख दिया, और जो ये वाला जो उसको जस का तस हमने लिख दिया। अब इस सबको जोड़ दिया तो क्या हो गया, बी बारह हो गया, क्योंकि दस को बी यहाँ पे है, दो बी यहाँ पे, तो बी बारह एच चौदह, यानी बोरोन बारह एच चौदह। अब इसको इस फॉर्मेट में आप तोड़ लीजिएगा कि आपको बराबर हो जाता। आप इसको अगर तोड़ेंगे तो क्या होगा, बी एच यूनिट करके तोड़ेंगे, तो जब बी एच यूनिट तोड़ेंगे तो बी एच यूनिट में आपको क्या हो जाएगा, हाँ बारह हो जाएगा, तो बारह गुने दो, बारह दूनी चौबीस, बारह दूनी चौबीस और दो छब्बीस, तो छब्बीस को आप यहाँ पे सॉल्व करेंगे तो पॉली इलेक्ट्रॉन पेयर छब्बीस बाई टू इक्वल टू हो जाएगा तेरह, तेरह कहने का मतलब एन प्लस वन यानी क्लोज, यानी सेम यह जो आपको बी ट्वेल्व एच चौदह आया, जस्ट आपको यहाँ पे जो ऊपर वाला स्ट्रक्चर है बी ट्वेल्व एच चौदह आ गया, उसी का सॉल्यूशन यहाँ पे दिया गया, इसको देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा।
फिर आगे स्ट्रक्चर मैंने फिर लिया बी फाइव एच नाइन। तो बी फाइव एच नाइन को आपको इस तरह तोड़ना है कि बी एच यूनिट के फॉर्म में फाइव आ जाना चाहिए और एच बाहर आपको आ गया फोर। तो आप देखेंगे कि बी एच क्या हो गया फाइव और एच क्या हो गया फोर, तो आपको पुर गया बी फाइव एच नाइन पुर गया। इस तरह पुराना है आपको। तो पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट आप करेंगे तो क्योंकि एक बी एच यूनिट कितना होता है, दो इलेक्ट्रॉन होता है, तो पाँच गुने दो दस और प्लस चार चौदह इलेक्ट्रॉन, यानी पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट चौदह हो गया। और पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट अब जब निकालिए, यानी पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट कहिए फिर पॉली हाइड्रो इलेक्ट्रॉन काउंट कहिए, बात बराबर है। तो पॉली हाइड्रो इलेक्ट्रॉन पेयर निकालने के लिए इसमें चौदह से आप दो में दो से डिवाइड कर देंगे तो आपको पेयर निकल जाएगा, जो कि सात इलेक्ट्रॉन आ गया। कितना आ गया, सात इलेक्ट्रॉन आ गया। अब आप यहाँ पे देखेंगे कि हमने जो ये बी एच यूनिट माना है इसको हमने एन मान लेता है, तो कितना एन है, ये पाँच है। तो पाँच में आप कितना जोड़ेंगे कि आपको यहाँ पे सात पुर जाए, तो दो जोड़ेंगे तो एन प्लस टू इसको बोल देंगे। क्या बोल देंगे इसको, N plus two, N plus two मतलब नाइटो, क्या हो जाएगा, एन प्लस टू मतलब नाइटो हो जाएगा। तो इस तरह से आप इसको निकाल पाएंगे। अगर हम आगे देखें फिर तो इस तरह देखिए यहाँ पे हम फिर अगर आगे जाएं फिर जैसे यहाँ पे क्या है B two H seven minus, वो कैसे कैलकुलेट करेंगे, इसका स्ट्रक्चर कैसे फाइंड आउट करेंगे। तो इसका स्ट्रक्चर फाइंड आउट करने के लिए फिर अब वही करना है कि बी एच यूनिट मानना है। तो बोरोन कितना है पे दो है, तो आप इस तरह तोड़िए कि दो बोरोन भी आ जाए और फिर जो हाइड्रोजन बचेगा उसको बाहर हाइड्रोजन लिख देंगे, तो क्या होगा बी एच टू लिख दिए, तो बी एच टू लिखे तो दो बोरोन हो गया, दो हाइड्रोजन भी आ गया। अब हाइड्रोजन कितना बचा पाँच, तो एच फाइव लिख दीजिए बाहर। तो पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट जोड़िए तो एक बोरेन के लिए दो इलेक्ट्रॉन होता है, तो दो बोरोन के लिए चार इलेक्ट्रॉन, तो चार इलेक्ट्रॉन एक हाइड्रोजन के लिए एक इलेक्ट्रॉन, तो एक गुने पाँच हो गया। एक निगेटिव चार्ज एक निगेटिव जोड़ देंगे तो कितना आ गया दस। तो पॉली इलेक्ट्रॉन पेयर आपको निकल जाएगा। फिर पॉली हाइड्रो इलेक्ट्रॉन पेयर दोनों बात बराबर होता है, निकालिएगा तो फाइव आ जाएगा। हमने इसको बोला कि इस वाला जो यूनिट माने इसको आप एन मान लीजिए, तो एन हो गया। तो एन में कितना जोड़ेंगे कि आपको पाँच आ जाएगा, तो एन में सर तीन जोड़ेंगे तो पाँच आ जाएगा। तो चलिए एन प्लस थ्री बोले, यानी इसका स्ट्रक्चर आर्केनो हो गया, और आर्केनो का स्ट्रक्चर कुछ इस टाइप का होता है, और बी एच यूनिट इसमें बैठा देंगे। फिर आप देखेंगे बी फाइव एच इलेवन है, इसको कैसे सॉल्व किया, तो फिर इसका यूनिट मान लीजिए तो बी एच फाइव लिख सकते हैं और एच सिक्स लिख सकते हैं। तो यहाँ पे बी पाँच को हो गया, एच भी पाँच हो गया और एच यहाँ ग्यारह है तो छः इधर लिख दिया एच सिक्स, तो ग्यारह पुर गया। फिर इसमें काउंट करेंगे तो पॉली इलेक्ट्रॉन काउंट सोलह आ गया, पॉली इलेक्ट्रॉन पेयर आप निकालेंगे तो सोलह बाई इक्वल टू आठ, यानी इसको एन माना तो पाँच प्लस <clears throat> पाँच प्लस तीन करते तो आठ आते, इसलिए इसको एन प्लस थ्री बोले, एन प्लस थ्री मतलब आर्केनो हो गया। आर्केनो का कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर हो गया। आप देखेंगे आर्केनो का कुछ इस तरह का स्ट्रक्चर हो गया। फिर आगे देखेंगे, फिर मैंने लिखा सी सी टू है, बी सेवन है, एच थर्टीन है, इसको कैसे सोल्व करेंगे, तो इसको सोल्व करने का तरीका है जो कार्बन है उसको आप क्या कीजिए बी एच यूनिट में रिप्लेस कर दीजिए, यानी जो कार्बन है उसको बी एच यूनिट में रिप्लेस कर दीजिए। तो बी एच यूनिट लिखेंगे तो एक बी एच यूनिट है तो यहाँ पे कार्बन कितना, दो कार्बन है तो दो बी एच यूनिट हो गया। फिर आपको जस का तस ये वाला जो जस का तस है उसको उसे लिख दीजिए। फिर सबको जोड़िएगा तो क्या है, दो बोरोन इधर है, सात बोरोन इधर है, तो एच बी नाइन हो गया, और फिर यह तेरह और दो पंद्रह, यानी हाइड्रोजन क्या हो गया पंद्रह।
तो फिर क्या होगा, इसको आप तोड़िए तो इस तरह से तोड़ सकते हैं आप, बी एच नाइन लिखेंगे और एच सिक्स लेंगे तो इतना पुर जाएगा, फिर इसको एन मान लेंगे, फिर इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे तो फिर चौबीस आया, फिर इसको निकालेंगे ट्वेल्व आया, अब आपने इसको एन मान लिया तो कितना जोड़ेंगे ट्वेल्व आएगा तो थ्री जोड़ेंगे तो एन प्लस थ्री यानी आर्केनो, आपको इसका आंसर हो गया आर्केनो। और इस तरह आपको आर्केनो का स्ट्रक्चर बना देना। तो इस तरह से आपको स्ट्रक्चर बनाने आना चाहिए। आप किसी भी <clears throat> सिस्टम का आप क्लोजो नाइडो हाइपो निकाल सकते हो और उसका स्ट्रक्चर बना सकते हैं। फिर आगे कुछ और क्वेश्चन देखते हैं। फिर आप आगे देखेंगे तो इस तरह मैंने यहाँ भी सोल्व किया कि नाइडो का इस तरह का स्ट्रक्चर होता है। फिर मैंने यहाँ पे B B two C two B four H eight को सॉल्व किया है इस तरह से, फिर इसमें काउंट किया है, इसको देखेंगे आपको क्लियर कट समझ में आएगा। और फिर मैंने इसको नाइडो निकाल दिया एन प्लस टू। फिर उस तरह से आपको यहाँ पे नाइडो का स्ट्रक्चर है, ये आप देख रहे हैं, तो यह आपको नाइडो का स्ट्रक्चर, इस तरह नाइडो का स्ट्रक्चर बनाना होगा। यह भी आपको नाइडो का structure, that is similar structure, दोनों स्ट्रक्चर सेम है। जैसे कि एग्जांपल है यहाँ पे C two B three H five कैसे सोल्व करेंगे, तो आपको एक कार्बन को यूनिट को रिप्लेस कर देना है बी एच यूनिट में। जब रिप्लेस करेंगे तो बी एच यूनिट में रिप्लेस करेंगे और एक बी एच यूनिट के लिए दो इलेक्ट्रॉन होता है, हमने यहाँ पे रिप्लेस कर दिया, इसको देखे फिर टोटल काउंट कर दिया सिक्स आया, यानी और यहाँ पे एन क्या हो गया फाइव एन फाइव, यानी फाइव में कितना जोड़ेंगे सिक्स आएगा, तो एक जोड़ेगा यानी एन प्लस वन यानी क्लोजो, यानी इसका स्ट्रक्चर हो गया क्लोजो। तो यह एग्जाम्पल सब इंपॉर्टेंट है, आपको ध्यान रखना है और आपको सॉल्व करना है। एक दो स्ट्रक्चर और जो इंपॉर्टेंट है जो आपके सिलेबस में बिहार यूनिवर्सिटी में कम चांसेस है पूछने का, बट पूछ भी सकता है, उसको जिंटल आयन बोला जाता है, यानी कहता है कोई भी जो आयनिक क्लस्टर होता है जो मेन ग्रुप को, उसको हम लोग जिंटल आयन बोलते हैं। जनरली इसमें भी क्लोजो नाइडो निकालने का तरीका होता है, इसमें जनरली लिगेंट नहीं होता है क्योंकि ये सिर्फ मेन ग्रुप एलिमेंट है तो कोई लिगेंट नहीं होता है। स्पष्ट लिखा है कि since this ion have no ligand this are also known as the naked cluster. Some example जैसे कि P P B five two minus S N S N nine four minus है, पी बी फोर टू माइनस है, S N four two minus है, जी एन फोर टू माइनस, इस तरह का स्ट्रक्चर। इसको कैसे निकाले अगर एग्जाम में पूछ दिया, जनरली बिहार विश्वविद्यालय के एग्जाम में नहीं पूछेगा और पूछ दिया तो क्या करेंगे, तो इसका थोड़ा सा डिफरेंट तरीका है कि उसमें टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट किया जाता है और टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट करके निकाला जाता है। तो इसका फार्मूला क्लोजो नाइडो का थोड़ा डिफरेंट होता है। इसका टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट करेंगे तो क्लोजो नाइडो का फार्मूला होता है, क्लोजो का फार्मूला होता है फोर एन प्लस टू, नाइडो का फोर एन प्लस टू, आर्केनो का फोर एन प्लस सिक्स और हाइपो का फोर एन प्लस एट होता है। इन यहाँ पर नंबर ऑफ मेटल्स आयन होता है कि मेटल्स आयन कितना प्रेजेंट होता है वो मेटल आयन होता है जिंटल में। जैसे कि आप देखेंगे कि P P B five two minus, तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन कितना होगा, पी बी में आपको पता है टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार होता है एक पी बी के लिए, तो चार होता है तो पाँच गुने चार यानी पाँच चौका बीस और प्लस दो कितना हो गया आपको बाईस, कितना हो गया बाईस। तो टोटल इलेक्ट्रॉन इसमें काउंट हो गया बाईस। अब बाईस कैसे निकालेंगे तो आप देखेंगे कि फोर एन प्लस टू को अगर करेंगे तो आपको बाईस आ जाएगा, फोर एन प्लस टू करेंगे तो आपको ट्वेंटी टू आ जाएगा, यानी इसका स्ट्रक्चर क्या हो गया क्लोजो, इसका स्ट्रक्चर क्या हो गया क्लोजो। कुछ और एग्जाम्पल है इसमें देख लेते हैं, फिर ये कंप्लीट हो जाएगा।
अगर आपको क्या है S N S N nine और फोर है, माइनस फोर है, तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन क्या होता है आपको एस एन में, एस एन में आपको टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन चार, चार होता है, तो नौ चौका छत्तीस प्लस चार चालीस हो गया। अब चालीस कैसे पुराएंगे, तो यहाँ पे एन का वैल्यू होता है जो क्योंकि मेटल्स है, एन का नंबर ऑफ मेटल्स होता है, तो नौ मेटल्स है तो फोर इन टू नाइन करेंगे, अब प्लस चार जोड़ेंगे तो आपको चालीस पूछ जाएगा, इसलिए इसका नाइन हो गया। फिर आप इसी तरह देख लीजिए, इसका भी सॉल्यूशन है, आप P S B four two minus है, इसमें भी टोटल इलेक्ट्रॉन काउंट कर लीजिए। सब मेन ग्रुप एलिमेंट को हम लोग जिंटल बोलते हैं और उसके लिए निकाला तो टोटल वैलेंस इलेक्ट्रॉन काउंट कर लीजिए। और यहाँ पे जो एन है नंबर ऑफ मेटल्स है, तो मेटल्स आपको कितना होता है, यहाँ पे चार है, वैलेंस इलेक्ट्रॉन इसमें पाँच है, दोनों मल्टीप्लाई कीजिए, दो नेगेटिव चार्ज को ऐड कर दिए, ट्वेंटी टू आ गया। अब ट्वेंटी टू कैसे आएगा, तो आपको पता है four N plus four N plus में इतना जोड़ेंगे तो आपको आ जाएगा, तो फोर एन प्लस सिक्स है, इसको जोड़े तो दैट इज़ आर्केनो। ये आपको स्ट्रक्चर सब होता है, ध्यान रखना पड़ता है। तो जनरली आपको Wade रूल से जो क्वेश्चन आते हैं वो आपको बहुत इंपॉर्टेंट है, वो आपको पाँच से दस मार्क्स में भी आएंगे या तो फिर आपको ऑब्जेक्टिव मार्क्स में आएंगे। तो बिहार विश्वविद्यालय के लिए Wade रूल बहुत इंपॉर्टेंट है, आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, इसको ध्यान से पढ़िए, सीखिए, कोई दिक्कत है तो कमेंट करके पूछ लीजिए, हम बता देंगे। Thank you.